रमजान का पाक महीना शुरू होते ही बाजारों में ठेलों और दुकानों पर सजी हुई खजूर दिखाई देने लगती है इस पाक महीने में अजुआ, इरानी, अंबर और बसरा खजूर की डिमांड बढ़ जाती है मुस्लिम समुदाय में ज्यादातर रोज़दार खजूर से ही इफ़तार करते हैं क्योंकि खजूर से रोज़दार इफ़तार करना सुन्नत होता है इसलिए रोज़दार खजूरों के खरिदारी जरूर करते हैं इस समय बाजार में 80 रुपय से लेकर 4000 रुपय प्रतिकिलों तक खजूर बिक रहा है हाला कि इस बार सौधी में उम्राओ और हज़ पर कम लोगों के होने की वज़े से 4000 रुपय प्रतिकिलों बिकने वाली अजुआ खजूर के दाम खटके हैं बाजार में सबसे ज्यादा महंगी खजूरे अंबर, अजुआ और मर्यम है इन खजूरों की खासियत यह है कि यह खुश्बुदार और काफी रसीली होती है हाला कि इरानी और बसरा खजूर हर खासो आम की पहली पसंद है इसके दाम पातसो रुपय प्रतिकिलो तक होते हैं तो आईए आपको ले चलते हैं मुरादाबाद के ऐसे बाजार में जुसे पत्थर के चौराहे नाम से जाना जाता है जो मुरादाबाद जिले का सबसे बड़ा खजूर बाजार है जहां मुरादबाद समेत आसपास के जिलों के लोग खजूर खरीदने आते हैं यहां खजूरों के दाम 80 रुपए से लेकर 4000 रुपए प्रतिकीलो ग्राम तक है बाजार में एक दुकानदार ने बताया कि यह बहुत पुराना बाजार है जहां उन्हें व्यपार करते 20 साल से ज्यादा का समय भी चुका है उनके पास कई वराइटी के खजूर मिलते हैं जिनमें अजूआ, मेक जोल, अंबर, मगरूम, गदाफी, कल्मी, खदरी, इरानी, फर्द, वराइटी शामिल है इस समय खजूआ, खजूर के दाम घटकर 23 सो रुपए, प्रति किलो ग्राम हो गया है दुकानदार ने बताया कि खजूआ, खजूर हाट के मरीजों के लिए सबसे फाइदे मंद है इसे खाने से कभी दिल की बिमारी नहीं होती बाकी खजूरे भी इनसान के लिए बहुत लाबदायक है दुकानदार ने बताया कि पिछले दो साल के मुकाबले इस बार खजूर की दुकानदारी बहतर है यहां एक हजार दो हजार रुपे किलो तकी खजूरे और 500 रुपे से 400 रुपे से 100 रुपे किलो तक से 80 रुपे किलो तकी खजूर रंजान में बहुत अच्छी तरह की दोनक देखी जाती है जी पूरी मुराद में सफसे बड़ी खारगोट नहीं पे लगते हैं खजूर की खासियत यहीं कि दिल को मजबूत करता है दिमाग को तरो तावे रखता है खजूर क dauert वह झाली कि असा और फ़ोन को नया बनाता है stays करता है दिल के मरीच लिए भी यहाशा ही जी अच्छी होती ही de που बारो महीरी चलती है हमारे यहां रमजानों में ज्यादा बिक्री हो यह वजार तो बहुत पराना था एक जमान हो गया इसके हमारा बच्पन ने बुड़ा जमान में पुड़ापे में खदम रख दिया लेकिन पहले इस तरह की मार्की इड्नेटी बनी गई हमारे यहां अजवा है मैट जॉल है अंबर है मगरूम है अफाफी है सुक्री है कल्मी है खद्री है किदानी है फर्द है अब तो कस्ट्वमर साब एक मेडियम खजूर जाते खाता है तो श्चे सो रुपे की लोगी है पांचो रुपे की लोगी है अब जो गरीब जो इंसान है जिस पर प्राइसे का वैनी भीटी नहीं है तो वह 120 रुपे के लवाली खजूर ले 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 था वह एक खजूर ऐसी है कि इंसान के हाट तो खत्व होई अभी जिंदिगी में हाट नहीं होने देती क्या कभी उससे गुर्दे फिल नहीं हो और जितने भी खजूरे में खून बनाती है इसको खाने जो खून बनता है और उसके साथ-साथ बहुत सी परशानियां जो बोड़ी से दूर होती है हाँ पहले बहुत महांगाती है लेकिन हज नहीं कि वाज़ एक इसकी मार्केट की नहीं कि अज भी इस नहीं कि तो बहुत बहुत बेतर है पहले तो कुछ भी नहीं था परोना के चक्तर में सारी मार्किन ख़त्म हो गए लोग आते हैं कि अभी वैजय के लोग आते हैं पुर्छे शार टो खरीदता है आसपास के लोग भी आते हैं सम्हाल एंडाम पूर है हिन्यकाओं के भौत आते हैं इतने साल के मखाबले तो बहुत बढ़िया है। पर दुखाने के खुल लाइए है । इतनी साल दुखाने के खुल लाइए ती कॉराने के चक्टे में दुखाने सारी बनने हुआ।